Hello friends, welcome to Anupam Creations. आज मैं आपके साथ डबल कलर की एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ, जो कि देखने में खूबसूरत है और बनाने में उतनी ही इजी भी है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो हम फंदे डालेंगे वो टू के मल्टीपल्स में डालेंगे और ये डिज़ाइन एट रो की डिज़ाइन है। वैसे तो ये फोर रो में पूरी हो जाती है, लेकिन एक बार डिज़ाइन बनाने के बाद हम जगह चेंज करते हैं, इसलिए ये टू रो की जगह, ये फोर रो की जगह एट रो की डिज़ाइन हो जाती है। यहाँ पर मैंने फोर्टीन फंदे डाले हैं। टू रो टू रो मैंने बेसिक बनाई है, जिनमें आगे से ये सीधे सीधे फंदों से बनाई गई है और बैक साइड से ये उल्टे उल्टे फंदों से बनाई गई है। डिज़ाइन की फर्स्ट रो जो कि राइट साइड से है, हम दो फंदे सीधे बुनेंगे। इसके बाद दूसरे और तीसरे के बीच में जो जगह है, यहाँ पर ये दो फंदे नीचे हम यहाँ पर सिलाई डाल करके एक लूप बना लेंगे। ये फंदा हमारा एक्स्ट्रा हो जाएगा। फिर दो फंदे बनाएंगे, फिर इसी तरह से दो फंदे नीचे हम एक लूप बनाएंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। दो फंदे सीधे बनाने हैं और दो फंदे के बाद दूसरे और तीसरे के बीच में दो फंदे नीचे हम एक लूप बनाएंगे। इसी तरह से पूरी रो बनानी है। अब हम डिजाइन की बैक साइड पर हैं, सेकंड रो है। जो फंदे हमें उल्टे दिखाई दे रहे हैं उनको हम उल्टे बिन लेंगे और जो फंदा हमें स्लिप किया हुआ, जो हमने लूप लिया था उसको हम स्लिप कर लेंगे। फिर दो फंदे हम उल्टे बिनेंगे और जो हमने लूप बनाया था उसको स्लिप कर लेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। बैक साइड में जो स्लिप, जो लूप बनाया हुआ फंदा है उसको स्लिप कर लेंगे और दो फंदे हम उल्टे बिन लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि आपको मेरे वीडियो सबसे पहले मिल सकें। अगर आपको मेरी ये डिज़ाइन पसंद आई हो, इस डिज़ाइन को बनाने का ढंग, समझाने का ढंग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, comment करें और अपने साथियों के साथ शेयर करें। अब हम डिज़ाइन की थर्ड रो पर हैं, जो कि राइट साइड से है। पहला फंदा हम सीधा बुन लेंगे। इसके बाद ये जो हमने लूप लिया था वो फंदा और इसके आगे वाला फंदा, इन दोनों को हम इस तरह से सिलाई डाल करके पलट लेंगे। ये इस तरह से पलट लेंगे। इस लूप को हम आगे उतार लेंगे सिलाई पर और उसके बाद इस वाले फंदे को, जो उसके बाद वाला फंदा है, इसको दो सीधा बुन लेंगे, दो फंदों को सीधा बुन लेंगे और इस लूप को इन दोनों फंदों के ऊपर से स्लिप कर देंगे। ये इस तरह से बन जाएगा। फिर इसी तरह करेंगे। ये देखिए, ये लूप है और ये लूप के पहले वाला फंदा है, इन दोनों को इस तरह से सिलाई डाल करके हम पलट लेंगे और उसके बाद लूप के सिवा जो दूसरा फंदा उसको सिलाई पे इस तरह लेकर के हम दो फंदे सीधे बुन लेंगे, ये एक और एक दो, और फिर इस लूप को इन दोनों फंदों के ऊपर से स्लिप कर देंगे। फिर इसी तरह देखिए ये लूप है, ये लूप के पहले वाला फंदा है, इन दोनों को सिलाई पर इस तरह से पलट लेंगे। इसके बाद जो लूप है इसको ऐसे ही रहने देंगे और जो लूप के पहले वाला फंदा है इसको हम सीधा बुन लेंगे और इसके बाद वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे। दो फंदों को सीधा बुन लेंगे और लूप को इनके ऊपर से स्लिप कर देंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। अब हम डिजाइन की फोर्थ रो पर हैं जो कि बैक साइड से है। सारे फंदों को हम उल्टा उल्टा बिन लेंगे। पूरी रो हमें उल्टे फंदों से बनानी है। फोर रो हम बना चुके हैं, फिफ्थ रो पर हैं। डिजाइन की जगह चेंज करनी है, इसलिए हम क्या करेंगे, एक फंदा पहले सीधा बना लेंगे। पहले हमने दो फंदे सीधे बनाए थे तब लूप लिया था। इस बार हम एक फंदा सीधा बनाने के बाद लूप बनाएंगे। ये दो फंदों के नीचे ये लूप बना लेंगे, जैसे फर्स्ट रो में बनाया था बनाएंगे उसी तरह से, बस डिजाइन की जगह चेंज हो जाएगी। अब दो फंदे सीधे बनाएंगे, फिर इसी तरह से दो फंदों के बाद दूसरे और तीसरे के बीच में एक लूप बना लेंगे। पूरी रो हमें उसी तरह से बनानी है जैसे मैंने फर्स्ट रो बनाई थी। अब हम डिजाइन की सिक्स रो पर हैं जो कि बैक साइड से है। फर्स्ट रो की तरह ही बनाएंगे। पहला फंदा हम उल्टा बिन लेंगे, जो लूप है इसको हम स्लिप कर लेंगे, फिर दो फंदे उल्टे बिनेंगे और लूप को स्लिप कर लेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है, दो फंदे उल्टे बनाने हैं और लूप को स्लिप करना है। अब हम डिजाइन की सेवेंथ रो पर हैं, जैसे मैंने थर्ड रो बनाई थी उसी तरह से बनाएंगे। ये लूप वाला फंदा और उसके पहले वाला फंदा, इन दोनों को इस तरह से सिलाई में लेकर के पलट देंगे। अब लूप वाला फंदा तो हम सिलाई में रहने देंगे और जो दूसरा फंदा है उसको हम सीधा बुन लेंगे और उसके बाद वाला फंदा सीधा बुन लेंगे। अब इस लूप को हम इन दोनों फंदों के ऊपर से स्लिप कर देंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। लूप और लूप के पहले वाला फंदा इस तरह से सिलाई में लेना है, पलट लेना है, लूप को सिलाई में रहने देना है और जो उसके पहले वाला फंदा है उसको सीधा बुन लेना है और उसके बाद वाला फंदा सीधा बुनना है। दो बुन लेना है, दो फंदों को सीधा बुनना है और लूप को इनके ऊपर से स्लिप कर देना है। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है, ये इस तरह से। ये वाला फंदा रहने देंगे, ये वाला फंदा बिन लेंगे सीधा और इसके बाद वाला फंदा बिन लेंगे और लूप को इनके ऊपर से स्लिप कर देंगे। अब हम डिजाइन की एट रो पर हैं जो कि बैक साइड से है। पूरी रो हमें उल्टे उल्टे फंदों से बनानी है। इस तरह से हम बनाते चले जाएंगे। एट रो बिन करके मैंने डिज़ाइन कंप्लीट कर ली है। इसे आप baby frock, shawl, sweater, cardigan किसी में भी डाल सकती हैं। तो फिर मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, एक नई डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए Jai Mata Di.